नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel autism and mom पर। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि मेरे दो बच्चे हैं, सात्विक और श्लोक। ये सात्विक पाँच साल का है और उसे autism है और इसकी पिछले एक साल से मैं घर पर ही थेरेपी कर रही हूँ और मुझे काफ़ी फ़ायदा भी मिल रहा है। और उन्हीं फ़ायदे की मैं वीडियोस बना बना करके मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ ताकि आप लोगों को भी फ़ायदा मिल सके। आ, वैसे मैंने पहले ही एक साल थेरेपिस्ट के पास मैंने इसकी थेरेपी की भी करवाई है, तो वहाँ से ही मुझे बहुत कुछ सीखने के लिए मिला, तभी मैं ये थेरेपी घर पर भी कर पाती हूँ। तो आप लोग भी ज़रूर करिए, मेरी वीडियोज़ शेयर करें उन लोगों के साथ जो थेरेपी सेंटर नहीं जा पाते हैं, थेरेपी सेंटर की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, जिनके आसपास किसी भी एरिया में कहीं पर थेरेपी सेंटर है ही नहीं। तो मुझे मेरी आप लोगों से नम्र निवेदन है कि आप लोग उन लोगों के साथ मेरी वीडियो शेयर करें ताकि वो लोग घर पर ही थेरेपी करा सकें और निराश ना होएं। तो आप लोग घर पर करवाते रहिए और अपने बच्चे को आप एक इंडिपेंडेंट लाइफ दे सकते हैं। ठीक है जी। तो आज का टॉपिक है ResponseToName पर कि हम अपने बच्चे का ResponseToName लेके कैसे आएँ। ResponseToName मतलब कि हम उसे अगर बुलाते हैं सात्विक तो वो वो बोलेगा हाँ, या फिर कुछ भी आप बुलाना चाहें, हाँ जी, येस, हाँ, कुछ भी। ठीक है जी। तो मतलब मतलब मेन मेन मोटिव क्या है हमारा कि हम उसे जैसे ही नाम बुलाएं तो बोले हाँ, है ना, और आपकी तरफ देख के वो बोले हाँ। तो मैं मैं जब भी अपने बेटे को बुलाती हूँ सात्विक तो वो बोलता है हाँ। अब मैंने उसे कैसे सिखाया वो मेरा कुछ अलग तरीका था। जो नॉर्मल जो थेरेपिस्ट ने बताया मुझे या फिर मेरे जो चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट थे जो उन्होंने बताया मुझे, उससे थोड़ा अलग। वो भी मैंने ट्राई किया था, लेकिन मुझे मेरा वाला तरीका मुझे ज़्यादा सही लगा। वो मैं क्यों, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं तरीके की, कौन-कौन से तरीके हैं। मेरे चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट ने जो बताया था, सबसे पहले मैं उस तरीके की बात करूँगी। उसमें आपको क्या करना है कि आपको अपने बच्चे को एक कमरे में लेके जाना है जहाँ पर आपके साथ आपका बच्चा होना चाहिए और कोई भी नहीं होना चाहिए। यानी कि उसके साथ आपको वन टू वन कम्युनिकेशन करना है, आपको उसको ठीक सामने पर बैठाना है, अपने लेवल पे लेके आना है और उसके साथ बात करनी है। जैसे ही अगर आपने उसे बैठाया अपने सामने और आप बोलोगे सात्विक, तो उसने उसका आपको गर्दन अपने पास आ जानी चाहिए। मैं आपको करके दिखाती हूँ कि आपको कैसे करना है। तो आपको करना कैसे है, जैसे अगर आपका बच्चा इधर उधर देख रहा है, सात्विक,
हाँ।
फिर जैसे इधर को देख रहा है, सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक, याद रखना है कि आपको अभी तो यहाँ बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन है, अभी मैं करती नहीं हूँ इसकी ये वाली थेरेपी, तो मैं आपको सिर्फ बताना चाह रही हूँ कि उस समय ये सब चीज़ जो है ये डिस्ट्रैक्शन नहीं होने चाहिए और ना ही उसकी कोई फेवरेट चीज़ होनी चाहिए, कम चीज़ें होनी चाहिए आसपास, ताकि आप अगर जैसे ही उसका नाम लें तो उसको इधर उधर देखने के बजाय वो आप पर ध्यान दे। सात्विक ऐसे करके, हाँ। ठीक है जी। अब आपको क्या करना है कि यही थेरेपी आपको दूसरे तरीके से करनी है। ये तो स्टार्टिंग में आपको यही करना है कि आपको एक कम डिस्ट्रैक्शन वाली जगह में ले जा कर के इस टाइप की थेरेपी करनी है। आ, फिर आपको डिस्ट्रैक्शन बढ़ाते रहने हैं और यही थेरेपी आपको करती ही रहनी है, डिस्ट्रैक्शन बढ़ा बढ़ा करके, फिर थोड़ी आवाज़ों के साथ भी करनी है। दूसरी इसी टाइप की थेरेपी क्या है कि आपका बच्चा पीछे मुड़ के नहीं देखता है। जैसे अगर आप अगर आप सामने अगर आपने ये थेरेपी कराई तो आपके बच्चे में क्या आ गया कि आपने जैसे ही उसका नाम लिया सामने से तो वो उठ के आपके सामने तरफ देख रहा है, ठीक है, और हाँ बोल दिया उसने। और लेकिन जब आप उसके पीछे से अगर बोल रहे हैं तो आपको मुड़ के नहीं देख रहा है। आपने बोला सात्विक, वो ऐसे पीछे मुड़ के नहीं देखेगा। तो उसके लिए आपको एक एक्सरसाइज करानी है। वो एक्सरसाइज क्या है तो उसके लिए मैं आपको श्लोक के साथ दिखाऊंगी, श्लोक अच्छे से कर ले करके वो आपको दिखाएगा। तो इस थेरेपी में आपको क्या करना है, बच्चे को यहाँ पर बैठाना है और उसके साथ गेम खेलना है कि आप बच्चा इस साइड से बॉल लेगा और इस साइड से बॉल देगा, तो इससे क्या होगा कि उसे पीछे मुड़ना आएगा। और आपको बॉल देते ही आपको क्या करना है, बोलना है सात्विक, ठीक है, मतलब जो भी आपके बच्चे का नाम है, सात्विक बोलो ऐसे, सात्विक, मतलब ये तो अभी श्लोक है, श्लोक बोलूँगी मैं, श्लोक श्लोक श्लोक। आपको कुछ नहीं बोलना है, बॉल लो बॉल पकड़ो ऐसा कुछ नहीं बोलना है, सिर्फ नाम लेना है, श्लोक श्लोक। इसके अलावा जैसे ये तो मैं बॉल के साथ में करा ही रही हूँ, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, जो मैं अपने बच्चे के साथ कराती थी, यानी कि सात्विक के साथ जो कराती थी, मैं सब्जियां लेके आती थी कभी, जैसे अभी इसने पकड़ा हुआ है बॉटल गार्ड, आप ये देख सकते हैं ये बॉटल गार्ड इसने रखा हुआ है लौकी, तो ये सब्जियों के साथ बहुत खेलता है, ऐसी चीज़ें इसे पसंद है। तो, तो आपको क्या करना है कि उसकी फेवरेट चीज़ लेके आनी है, बॉल ना सही कोई भी चीज़ हो, तो मैं सब्जियां लेके आती थी और उसके साथ यही थेरेपी करती थी ये चीज़ के लिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि अगर आपका बच्चा अगर कहीं पर है तो आपने उसे जैसे आपके आप पीछे से आवाज़ लगाई तो वो मुड़ के देखेगा, तो मुड़ना आ गया कि हाँ सात्विक बोलने में ऐसा करना है। तो इससे आपको क्या होगा कि पता चल जाएगा।
तो इससे क्या होगा, उसका पीछे से ResponseToName आ जाएगा, ठीक है जी। तो ये हो गई एक टाइप की एक्सरसाइज जो आपको करनी है अपने बेटे के साथ। अगर आपको आ, सामने से भी अगर आ, नाम बुलाना है तब भी उसका ने, ResponseToName आ जाएगा, और आपको पीछे से भी अगर आपको एक्सरसाइज करानी है तो उसका पीछे साइड से भी उसका ResponseToName आ जाएगा, ठीक है जी। इसके अलावा आप लोग क्या कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बॉल वाली वो तो एक्सरसाइज करानी है, और जो आई कांटेक्ट वाली जो मैंने आपको थेरेपीज़ बताई हुई है वो भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। जैसे आ, मैंने ये पहन लिया, ये टूटा हुआ चश्मा है, ये मैंने पहन लिया, तो आप इसे वन टू अगर बुलवाना है, जैसे इस हाथ से ये, ये लेफ्ट हैंड से ये इस हाथ में वन बोलेगा, फिर यहाँ मुड़ के ये टू बोलेगा। मैं आपको दिखाती हूँ, चलो वन बोलो, यहाँ one
two
two
three
three, Satvik,
हाँ
हाँ, सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
सात्विक,
हाँ।
वेरी गुड। चलो हाई फाइव कर दो, हाई टेन पा कर दो, हाँ चलो जाओ।
हाई फाइव।
तो देखा आप लोगों ने कि ये जो आई कांटेक्ट वाली जो एक्सरसाइज मैं उसको कराती हूँ घर पर, ये आप नेम टू रिस्पॉन्स के साथ भी करा सकते हैं ताकि उसको पीछे से भी उसका नाम का रिस्पॉन्स आ जाए, ठीक है जी। तो मैंने आपको दोनों तरीके से सिखा दिया है, जिस तरीके से आपका बच्चा कंफर्टेबल हो उस तरीके से आप उसे सिखा सकते हैं। ये तो हो गई एक एक्सरसाइज। इसके साथ आपको क्या ध्यान में रखना है, इसके साथ आपको ध्यान में ये रखना है कि आपको आ, एक ही नाम से पुकारना है अपने बच्चे का नाम, ठीक है। जैसे इसका नाम सात्विक है तो आप उसे सात्विक ही बुलाएंगे, कोई निक नाम नहीं, कोई बाबू सोना कुछ भी नहीं, ना बेटा कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ क्या बुलाना है, सात्विक, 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 सात्विक। जब भी आपको अगर उसे ResponseToName सिखाना है तब। आलतू फालतू टाइम आप उसे उसके नाम से नहीं बुलाएंगे, आप जो भी उसके साथ गप्पे मार रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आप बिना नाम के बोलिए, क्या कर रहे हो, कैसा कर रहे हो। जैसे कि मैं आपको बताती रहती हूँ ना कि वो इनपुट लेता रहता है, तो उसे चीज़ें गप्पे मारते रहिए, लेकिन नाम नहीं लेंगे आप। नाम आप तभी लेंगे जब आप उसे थेरेपी करा रही हैं ResponseToName वाली, तभी आप उसे नाम से पुकारेंगे, सात्विक, और एक ही नाम, कोई निकनेम से नहीं, ठीक है जी। और स्कूल में भी वही नाम होना चाहिए और घर पे भी वही नाम होना चाहिए। और जितने भी रिलेटिव्स आते हैं, जितने भी आपके रिश्तेदार आते हैं घर में, आप बच्चों से प्यार करते हैं तो वो, वो बुलाते हैं अलग अलग नामों से, लेकिन उन्हें उन्हें भी स्ट्रिक्टली आप बोल दीजिएगा कि इसे सिर्फ एक ही नाम से बुलाएं जो उसका नाम है। यानी कि जैसे मेरे बेटे का नाम सात्विक है तो उसे प्लीज़ आप सात्विक करके ही बुलाइए, आप उसे बेटा, बाबू, सोना इस टाइप से आप मत बुलाइए, ठीक है। तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर मुझे करना क्या है, ठीक है जी। अब बात आती है दूसरे तरीके की। दूसरे तरीके में आप क्या कर सकते हैं कि आप ये एक्सरसाइज तो आप करते रहिए इससे, और नाम उसी टाइम पे लेना है, ठीक है जी। दूसरा, आप उसका नाम फालतू तो लेना ही नहीं है बिल्कुल भी। सात्विक ये करो, सात्विक वो करो, सात्विक यहाँ आओ, सात्विक वैसा, सात्विक वैसा, आपको ये नहीं करना है। आपको क्या करना है कि आप उसका नाम तभी लेंगे जब आप उसे कुछ देना चाहते हैं, उसकी फेवरेट चीज़, ठीक है। जैसे मेरे बच्चे को क्या क्या पसंद है, काजू और बादाम और चना और वाटरमेलन, मैंगो, बनाना, मतलब उसे ये सब चीज़ पसंद है। बाज़ार की चीज़ों में मैं ज़्यादा देती नहीं हूँ बच्चों को, लेकिन कभी-कभी दे देती हूँ। तो चिप्स उसे पसंद है, वो वो भी मैं कभी दे देती हूँ जब वो लेके आती हूँ। तो आपको क्या करना है, जैसे मैं काजू लेके आई और मैंने उसे अपने उसे नाम बोला, अपनी तरफ देखा और सीधे मैंने उसके मुंह में काजू डाल दिया। मैंने बोला सात्विक काजू, या फिर एक प्लेट में लेके आई वाटरमेलन, मैंने पीछे लेके आई, मैंने बोला सात्विक और वाटरमेलन दे दिया। और तुरंत देना है उसे, ताकि उसे ये लगे कि हाँ जब भी ये सात्विक बोला जा रहा है मुझे कुछ मिल रहा है खाने के लिए, ठीक है। कुछ भी देना है उसे, सात्विक चिप्स की फड़फड़ का आप कर दीजिए तो वो देखेगा कि कुछ तो है। तो जब भी आप सात्विक बोलेंगे वो मुड़ के ज़रूर देखेगा, क्योंकि उसे कुछ मिलने वाला होगा। ये आपको साल दो साल ये सब लगातार करना पड़ेगा, तब उसे name to response to name आ जाएगा। आपको करना पड़ेगा ये चीज़ कीजिए, क्योंकि आज करेंगे दस पंद्रह पंद्रह पच्चीस दिन में ऐसे ResponseToName नहीं आएगा, नहीं आ, नहीं आ पाएगा। कहते हैं लोग आ जाता है और आ भी जाता है बहुत लोगों का, लेकिन हम घर पे कर रहे हैं, हमें इतना एक्सपीरियंस नहीं है, तो हमें टाइम लग सकता है, ठीक है। तो आप ट्राई कीजिए और ये ये अगर आप जो मैं बता रही हूँ आपको तरीका, वो आप कर सकते हैं और इससे ResponseToName उसे आ जाएगा। अब है तरीका, वो वो तरीका जो मैंने अपने बच्चे के साथ आजमाया था, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था, क्योंकि बहुत टाइम लग जा रहा था इसमें कि बच्चे का नेम रिस्पॉन्स आने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जा रहा था, आ, कि मतलब मैं उसकी फेवरेट चीज़ लेके आऊँ और उसके उसको बार बार दिखाती रहूँ। तो इसमें मुझे थोड़ा सा मतलब बहुत टाइम हो गया था, इसका नहीं आ रहा था ResponseToName, तो मैंने इसको चेंज कर दिया। मैंने क्या किया, आपने मेरे अगर पहले की वीडियोस देखी होंगी तो उसमें मैंने सिखाया हुआ है कि बच्चों को आंसर कैसे करना है।
जैसे कि मैंने फ्लैश कार्ड दिखाया, जैसे कि आप ये बॉल ही मान लीजिए, मैंने ये बॉल बॉल दिखाया और मैंने उससे कहा ये क्या है, बॉल, है ना, तो वो सामने से क्या बोलेगा, बॉल। कुछ भी मैं दिखाऊंगी, ये क्या है, बॉल, तो सामने से बोलेगा बॉल। तो ऐसे ही मैंने उसे मतलब सात्विक का आंसर सिखा दिया है। सात्विक का आंसर है हाँ, सात्विक हाँ, सात्विक हाँ। मैंने उसको लगातार ये करती गई, उसे ये आंसर आ गया कि हाँ सात्विक के, जब सात्विक अगर कुछ बोलना है तो हाँ बोलना है। भले ये चीज़ मैंने उसे रटा रखी है, अभी मैं जब भी उसे बोलूँगी, जैसे आप अभी देख सकते हैं, सात्विक, ओ हाँ बोला, थोड़ा धीरे बोला, आपको शायद सुनाई ना दिया हो, लेकिन वो हाँ बोल रहा है। तो मैंने उसे ये बताया हुआ है कि जब भी सात्विक बोलो तो सामने से हाँ बोलेगा। सात्विक, सात्विक,
हाँ। हाँ।
सात्विक, सात्विक हाँ, सात्विक हाँ,
हाँ। हाँ। हाँ।
सात्विक, सात्विक हाँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो इस तरीके से मैंने उसे सिखाया कि जवाब देना। अभी तो ये इसे सिर्फ ये पता है कि सात्विक में हाँ बोलना है, लेकिन मैंने ये देखा है कि जब भी आप अपने बच्चे को कोई चीज़ सिखाते हैं, भले ही आपने रटाया है, थोड़े टाइम बाद उसे समझ में आने लग जाता है कि ये क्या चीज़ है। पहले तो मैं उसे रटा देती हूँ कि इसका ये कोई भी सोशली सोशल सोशलाइजेशन से कोई भी रिलेटेड चीज़ हो तो मैं उसे रटा देती हूँ। फिर हफ्ते दस दिन में इसे समझ आने लग जाता है कि हाँ अच्छा ये चीज़ है, ये इस चीज़ के लिए भी लागू हो सकती है। तो आपको धीरे धीरे, तो बच्चे को धीरे धीरे ये समझ में आने लगेगा कि हाँ ये इस चीज़ के लिए भी लागू हो सकती है, इस चीज़ के लिए भी लागू हो सकती है और उस चीज़ के लिए भी लागू हो सकती है, तो उसे समझ आने लगेगा। तो इससे क्या होता है कि बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। पहले उसे तो रटा दिया कि अभी, अभी इसको तो काफ़ी टाइम हो गया, अभी इसे समझ में आ गया कि सात्विक अगर कोई भी नाम लेता है, पहले तो सिर्फ मुझे बुलाने पर देता था कि सात्विक मैं बोलूँगी तभी हाँ बोलता था। अब क्या है कि अब पापा भी अगर उसे बुलाएंगे सात्विक तो हाँ बोलता है। लोगों के बुलाने पर भी ये रिस्पॉन्स अब करने लग गया है। सात्विक जैसे ही बोलते हैं हाँ बोलता है, भले बहुत चिल्ला के नहीं बोलता है। अगर मैं इस कमरे में हूँ, ये दूसरे कमरे में है, मैंने यहाँ से बोला सात्विक, वहाँ से वो बोलेगा हाँ हाँ, चिल्लाता नहीं है। इसे पता नहीं है ना कि अभी मेरी आवाज़ नहीं पहुँच रही होगी, इसे नहीं पता है। अभी सिर्फ इसे पता है कि हाँ मुझे रिप्लाई करना है, हाँ। तो पास जो अगर इसी कमरे में है वो तो सुनाई देता है, अगर मैं दूस, ये दूसरे में कमरे में है तो हाँ बोल देगा, लेकिन ज़ोर से नहीं बोलता है। वो चीज़ अभी सिखानी है, लेकिन अभी ResponseToName उसका आ चुका है। तो आप लोग भी ये ट्राई कर सकते हैं कि बच्चे को जवाब देना सिखा दे, जैसे कि सात्विक हाँ, सात्विक हाँ, तो वो चीज़ उसे आ जाएगी और वो हर बार हर बार हर बार आप करते रहिएगा। आपको ये नहीं बोलना है हाँ बोलो बेटा, हाँ बोलो, हाँ कहो, हाँ कहो।
आपको ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। क्यों क्यों? क्योंकि अगर आप जैसे हाँ सात्विक बोलेंगे तो वो बोलेगा हाँ बोलो, हाँ कहो, क्योंकि इको ले लिया है ना आपने, वो चीज़ सिखाई है उसे, तो वही चीज़ सीखेगा। सात्विक हाँ, आपको सिर्फ इतना बोलना है ताकि वो हाँ ही सीखे। सात्विक हाँ, ठीक है, आगे पीछे उस कुछ नहीं लगाना है आपने। हाँ बोलो, बोल क्यों नहीं रहे हो तुम, सुन क्यों नहीं रहे हो, कुछ नहीं। सात्विक हाँ, चाहे वो हाँ बोले चाहे ना बोले, आपको सिर्फ इतना ही बोलना है ताकि उसे समझ में आ जाए। तो आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी फ़ायदेमंद लगा हो, और लग रहा है तो प्लीज़ ट्राई कीजिए, आपके बच्चे का भी ResponseToName आ जाएगा। ये मेरे बच्चे का हाल फिलहाल में ही आया है, क्योंकि मैंने पिछले छः महीने पहले ही ये आइडिया थोड़ा सोचा था, एक बार ये ट्राई करके देखती हूँ, तो ये बहुत जल्दी उसमें असर कर गया था। तो आप इनमें से जो भी मैंने आपको तरीके बताए हैं ResponseToName के, आपको जो भी आपको सही लगता है आप वो कीजिए, और जो आपका बच्चा जिस चीज़ में कंफर्टेबल फील करता है वो चीज़ उसे करवाइए। और जो मैंने एक्सरसाइज आप करवाई थी ना पीछे मुड़ने वाली, वो भी ज़रूर करवाइएगा, उससे भी बहुत फ़ायदा मिलता है, ताकि बच्चे हाँ बोलने के साथ साथ वो पीछे मुड़ना सीख जाएँ। ठीक है जी, तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगा होगा, और अगर फ़ायदेमंद लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, और आ, उन लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा जिसको इसकी ज़रूरत है। ठीक है जी, तो आज का वीडियो मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।